नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और राजस्थान की इतिहास, कला और संस्कृति यानी राजस्थान की हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर के इस बड़े इंटरेस्टिंग सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है राजस्थान की इतिहास, कला और संस्कृति, और जो हमारा स्पेसिफिक टॉपिक है वो है हमारे मंदिर, Rajasthan ke Pramukh Mandir. स्थापत्य कला के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पार्ट फर्स्ट यानी भाग एक के अंदर हमने देखा था कि किस तरीके से राजस्थान के मंदिरों का ओरिजिन और डेवलपमेंट देखने को मिलता है। हमने देखा था सबसे पहले सातवीं शताब्दी की बात कि सातवीं शताब्दी से पहले के जितने भी मंदिर हैं उनके सिर्फ और सिर्फ अवशेष देखने को मिलते हैं। ये मौर्य युगीन मंदिर है। फिर हम देखते हैं कि बाद में हमें मंदिरों का स्वर्णिम काल पता चलता है ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के दौरान। कई सारी शैलियों के बारे में डिस्कस किया था, जैसे कि आपकी गुर्जर प्रतिहार शैली, महामारू शैली, और साथ साथ में हमने देखी थी भूमिज शैली। हम देखते हैं कि पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के बाद हवेली शैली में मंदिरों का ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलता है। फिर पिछले पार्ट में हमने देखा कि और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं, अपन ने सारे के सारे टेम्पल्स देखे। इस पार्ट के अंदर और जो बचे हुए टेम्पल्स हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, विशेषता देखेंगे, कौन से जिले में वो स्थित है, इन सभी के ऊपर चर्चा करते हुए एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट व्यू से जो भी फैक्ट्स हैं उन सभी को अपन देखेंगे और कवर करने की कोशिश करेंगे। तो पहला मंदिर है आज का मातृकुंडिया मंदिर। मातृकुंडिया मंदिर स्थित कहां पर है? चित्तौड़गढ़ में। और मातृकुंडिया को क्या कहा जाता है? हरिद्वार ऑफ राजस्थान। क्या कहा जाता है? राजस्थान का हरिद्वार भी कहा जाता है। तो मातृकुंडिया मंदिर याद रख लेना अपने चित्तौड़गढ़ में। दूसरे मंदिर की तरफ चलते हैं जो कि हर्षद माता का मंदिर। हर्षद माता का मंदिर स्थित कहां पर है? तो भैया अपने दौसा में है। इसकी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट विशेषता है कि ये मंदिर जो है पंचायतन शैली के अंदर बनाया हुआ है। अब पंचायतन शैली क्या होती है उसके ऊपर देखो भाई, पंचायतन शैली के अंदर एक तो होता है आपका प्रमुख मंदिर और उसके आसपास में जो है वो चार सहायक मंदिर जो है वो देखने को मिलते हैं, पंच प्लस आयत, इस वजह से इसको कहते हैं पंचायतन शैली का मंदिर कि एक तो बीच में प्रमुख मंदिर हो गया और उसके जो चार छोटे सहायक मंदिर जो है, सहायक डीटीज जो है वो आपको देखने को मिलती है। इसको पंचायतन शैली कहते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, श्रीनाथ जी का मंदिर। श्रीनाथ जी का मंदिर कौन से संप्रदाय की पीठ है? तो भैया वल्लभ संप्रदाय की पीठ है। स्थित कहां पर है? नाथद्वारा। जिला कौन सा है? राजसमंद। श्रीनाथ जी का मंदिर तो नाथद्वारा के अंदर है, इससे पहले सियाड़ में था। तो श्रीनाथ जी के मंदिर के बारे में हमें ध्यान रखना है कि पुष्टि मार्गीय संप्रदाय या फिर वल्लभ संप्रदाय का जो है इंपॉर्टेंट पीठ है। और अपन चलते हैं नेक्स्ट मंदिर की तरफ जो कि है आपका द्वारकाधीश मंदिर। बिल्कुल नाथद्वारा के पास में ही कांकरौली तहसील के अंदर ये मंदिर है राजसमंद जिले में, और ये भी कृष्ण भगवान को जो है वो पूरी तरीके से समर्पित है, कृष्ण भगवान को समर्पित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट मंदिरों की तरफ जो कि अपने गेपरनाथ मंदिर कहां पर स्थित है? कोटा में। इस गेपरनाथ मंदिर की सबसे ज्यादा बड़ी इंपॉर्टेंट विशेषता है कि 300 फीट गहरी घाटी में स्थित है। 300 फीट गहरी घाटी के अंदर ये स्थित है। नेक्स्ट मंदिर है अपना बूढ़ादीत सूर्य मंदिर। कौन सा? बूढ़ादीत सूर्य मंदिर स्थित कहां पर है? तो भैया कोटा के अंदर स्थित है। और अगर इसकी विशेषता की बात की जाए तो ये जो मंदिर है ये भी आपके पंचायतन शैली में बना हुआ है, जैसे हर्षद माता का मंदिर दौसा वाला जो मंदिर है वो बनाया हुआ था पंचायतन शैली में, उसी तरीके से ये बूढ़ादीत सूर्य मंदिर जो है आपका पंचायतन शैली में बनाया हुआ है। पहली डीटी बीच में होती है और आसपास में जो सहायक इंपॉर्टेंट मंदिर है, इंपॉर्टेंट डीटीज है, वो साइड में चौतरफा तौर पे देखने को मिलती है। इसको पंचायतन शैली कहते हैं। नेक्स्ट है आपका जगत शिरोमणि मंदिर। तो जगत शिरोमणि मंदिर है आपके आमेर में, जो कि स्थित है जयपुर। यह मंदिर जयपुर के शासक मान सिंह की पत्नी कनकावती द्वारा बनाया गया था। मान सिंह की पत्नी कनकावती द्वारा जो ये मंदिर बनाया गया था। कौन सा मंदिर? तो अपने याद रख लेना, जगत शिरोमणि मंदिर कहां पर स्थित है? आमेर के अंदर। नेक्स्ट अपना मथुराधीश मंदिर स्थित कहां पर है भैया? तो कोटा में। यह भी जो है वल्लभ संप्रदाय की सात पीठों में से प्रमुख पीठ है। ये भी सात पीठों में से एक प्रमुख पीठ है ये भैया। कौन सा मंदिर? तो आपका भैया मथुराधीश मंदिर, जो कि स्थित है कोटा। वल्लभ संप्रदाय की अगर हम बात करें सबसे प्रमुख पीठ कौन सी है? तो नाथद्वारा, जो कि स्थित है राजसमंद में। मंदिर कौन सा है? श्रीनाथ जी का मंदिर है। आगे बढ़ो। नेक्स्ट लक्ष्मण मंदिर। लक्ष्मण मंदिर स्थित कहां पर? भरतपुर में। विशेषता क्या है? यह राजस्थान का एकमात्र लक्ष्मण मंदिर है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, लक्ष्मण मंदिर भरतपुर में एकमात्र आपका लक्ष्मण मंदिर है। अगर हम बात करें कि विभीषण मंदिर की, तो विभीषण मंदिर स्थित है आपकी कैथून कोठा में। विभीषण मंदिर जो स्थित है आपकी कैथून कोठा में, और ये जो है एकमात्र विभीषण मंदिर है। रावण का मंदिर कहां पर है? तो मंडोर जोधपुर के अंदर। बात करें विभीषण का मंदिर कहां पर है? तो कैथून कोटा के अंदर। विभीषण मंदिर के बाद चलते हैं अपन नेक्स्ट मंदिर की, जो कि आपका पार्श्वनाथ का जैन मंदिर। पार्श्वनाथ का जैन मंदिर ये स्थित है कहां पर? तो भैया देलवाड़ा माउंट आबू के अंदर स्थित है, जो कि आपके सिरोही में। और राजस्थान में मेवा नगर जो है वो इसी मंदिर के लिए फेमस है। मेवा नगर इसी मंदिर के लिए जो है फेमस है। नेक्स्ट है भामाशाह का जैन मंदिर, स्थित है आपके देलवाड़ा के अंदर, और माउंट आबू जो कि आपके स्थित है सिरोही में। देलवाड़ा के जैन मंदिर की विशेषता है कि इसका प्रारंभिक निर्माण जो है वो ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर हुआ था। भामाशाह द्वारा इसका जो है हम देखते हैं निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर शुरू हुआ था। आगे बढ़ते हैं, रंगनाथ जी का मंदिर स्थित कहां पर है? पुष्कर अजमेर में। और यह मंदिर राजस्थान में दक्षिण भारतीय शैली का सबसे ज्यादा बड़ा मंदिर है। दक्षिण भारतीय शैली का सबसे ज्यादा बड़ा मंदिर कौन सा है? तो भैया आपका रंगनाथ जी का मंदिर, जो कि स्थित है पुष्कर के अंदर। अगर मैं आपसे पूछूं कि भूमिज शैली का, भूमिज शैली का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कौन से मंदिर में देखने को मिलते हैं? तो सेवाड़ी मंदिर, जो कि आपके पाली में स्थित है। सास बहू मंदिर तो आपके स्थित है आपके नागदा उदयपुर में। सास बहू मंदिर नहीं है, इसका असली नाम है सहस्त्र बाहु, सहस्त्र बाहु मंदिर। अपभ्रंश भाषा के होने की वजह से इसका क्या नाम हो गया? सास बहू मंदिर। स्थित कहां पर है? नागदा, जो कि स्थित है उदयपुर में। फिर मदन मोहन जी का मंदिर स्थित है आपके करौली में। मदन मोहन जी का मंदिर करौली में आपके स्थित है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का मंदिर आपके स्थित है कहां पर? मंडोर जयपुर में। मंडोर जयपुर में जो है वो आपके जोधपुर में है। तैंतीस करोड़ देवती देवताओं का मंदिर मंडोर जोधपुर के अंदर स्थित है। पर तैंतीस करोड़ देवी देवता, तो भाई अपन ने ये आजकल आपकी प्रेवलेंस के तौर पे क्लियर कर ही लेना चाहिए कि तैंतीस करोड़ नहीं, तैंतीस कोटि देवती देवताओं का नाम जो हमें आता है, तैंतीस कोटि देवी देवता। श्रीनाथ जी का मंदिर ऑलरेडी देख चुके हैं, द्वारकाधीश जी का मंदिर ऑलरेडी देख चुके हैं, मथुरेश जी का मंदिर आपके कोटा के अंदर अपन ऑलरेडी देख चुके हैं। मूछाला महावीर मंदिर बड़ा फेमस मंदिर है, कहां पर? घाणेराव पाली के अंदर।
दाढ़ी मूछ वाले हनुमान जी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मंदिर है कहां पर? सालासर चूरू में। और कुंवारी कन्या का मंदिर है आपके स्थित माउंट आबू में, जो कि आपके सिरोही में है। रसिया बालम का मंदिर आपके माउंट आबू सिरोही के अंदर स्थित है। कुशाला माता का मंदिर स्थित है आपके बदनौर भीलवाड़ा के अंदर। और ओसियान के जैन मंदिर स्थित है आपके जोधपुर के अंदर, अपन ने बात की थी। गौ माता का मंदिर आपके स्थित है रेवासा सीकर के अंदर। गंगा माता का मंदिर है आपके भरतपुर में। कई सारे मंदिर होते जा रहे हैं, तो नेक्स्ट अपन मंदिर की तरफ चलते हैं जो है महावीर स्वामी का मंदिर। महावीर स्वामी का मंदिर स्थित है आपके देलवाड़ा माउंट आबू में, जो कि आपके सिरोही में। नाकोड़ा के जैन मंदिर आपके फेमस है कहाँ के? तो भैया बाड़मेर के। गोरा काला भैरू जी का मंदिर है आपके सवाई माधोपुर, जो कि आपके स्थित है भैया सवाई माधोपुर में गोरा काला भैरू जी का मंदिर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, मीराबाई का मंदिर स्थित है कहां पर? तो भैया चित्तौड़गढ़ के अंदर मीराबाई का मंदिर स्थित है। भांडोली का शिव मंदिर कहां स्थित है? तो भैया चित्तौड़गढ़ के अंदर। सोमनाथ के मंदिर स्थित है भानगढ़ आपके अलवर के अंदर। कुंज बिहारी मंदिर स्थित है आपके जोधपुर के अंदर। और सावित्री देवी का मंदिर आपका है बड़ा फेमस कहां का? तो पुष्कर अजमेर का। पुष्कर अजमेर का और कोई इंपॉर्टेंट टेम्पल? तो एक तो ब्रह्मा टेम्पल और साथ साथ में रंगनाथ जी का मंदिर भी आपको याद रखना है पुष्कर के तौर पे। नौ ग्रहों का मंदिर है आपके कहां पर? तो किशनगढ़ अजमेर में। और चार चौमा का मंदिर है आपके कहां पर भैया? तो कोटा के अंदर। तो ये सारी की सारी बातें थी अपने मंदिरों की। अब गणेश जी के मंदिर जो है वो तो पूरे के पूरे राजस्थान के अंदर फेमस है ही, पूरे के पूरे भारत में फेमस है। गणेश जी तो जो है सबसे पहले पूजे जाने वाले देवता हैं। तो राजस्थान के अंदर गणेश जी के कौन कौन से मंदिर कहां कहां पर प्रचलित है उसके ऊपर एक अपन क्विक नजर डाल लेते हैं। एक बाजड़ा गणेश मंदिर है जो कि आपके स्थित है सिरोही के अंदर। एक खड़े गणेश जी का मंदिर है जो कि आपके कोटा के अंदर। नृत्य करते हुए गणेश जी का मंदिर है आपके अलवर में। और त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर है आपके सवाई माधोपुर में, जहां पर जो है गणेश चतुर्थी पर मेला भरता है। साथ साथ में अगर हम बात करें सिंह पर सवार गणेश जी का मंदिर कहां पर है, तो भैया अपने बीकानेर के अंदर जो है ये सिंह सवार गणेश जी का मंदिर स्थित है। कई सारे मंदिर, कई सारे जिले, कई सारी शैलियां। आसान तरीका क्या है? बार बार रिवाइज करें, हमारे टेस्ट दो, टेलीग्राम चैनल से जुड़ो, यूट्यूब परिवार को प्यार दो और साथ साथ में मिशन ज्ञान के ऐप से जुड़कर जो है अपनी सारी की सारी पढ़ाई की परेशानियों को भूल जाओ। आशा करता हूं क्लास आपको अच्छी लगी होगी। Thank you.